Aam Admiparty के नेता अपने ही बिछाए जाल में फंस गए हैं। पार्टी को समझ ही नहीं आ रहा है कि ED और CBI की कार्रवाई से कैसे बचे। पार्टी के मुखिया Arvind Kejriwal अगर जेल गए तो पार्टी के लिए अपना अस्तित्व बचाना भी मुश्किल हो सकता है। हालांकि आपको भी अंदाजा हो गया है कि Kejriwal भी गिरफ्तार हो सकते हैं। यही वजह है कि आपके नेता ये कह रहे हैं कि Kejriwal के जेल जाने के बाद Kejriwal जेल से ही पार्टी और सरकार चलाएंगे। लेकिन Kejriwal के जेल जाने से पहले आप में खलबली मच गई है। पार्टी के नेता Modi Sarkar को ही कोस रहे हैं और कह रहे हैं कि BJP की केंद्र सरकार Kejriwal को फंसाना चाहती है। लेकिन सवाल है कि शराब घोटाले में फंसे आप नेताओं को कोर्ट से जमानत क्यों नहीं मिल रही है? क्यों सुप्रीम कोर्ट को भी लगता है कि दाल में कुछ काला तो है? Kejriwal और आपके नेता ये कहते हैं कि हम कट्टर ईमानदार हैं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने मनीष सिसोदिया को जमानत न देकर उनकी कट्टर ईमानदारी की हवा निकाल दी है। वहीं अब Sanjay Singh ने कहा है कि Kejriwal को फंसाने की एक बड़ी साजिश है। सिर्फ गिरफ्तारी नहीं, वो Kejriwal के साथ कुछ और भी बुरा करने जा रहे हैं, वो कुछ और बड़ा अंजाम देंगे। इस खबर में आगे आपको बताएंगे कि कैसे ED की कार्रवाई से Aam Admiparty और Arvind Kejriwal की बढ़ गई है मुसीबत और कैसे आपको लगा है कोर्ट से बड़ा झटका। तो बने रहिए हमारे साथ खबर में अंत तक और देखिए हमारी ये खास रिपोर्ट। Aam Admiparty के नेता ऐसे फंसे हैं कि उनकी मुश्किलें कम नहीं हो रही है। कोर्ट से आप नेताओं को झटके पर झटका लग रहा है। आपके नेता अपने आप को कट्टर ईमानदार कहते हैं, लेकिन कोर्ट में उनकी कट्टर ईमानदारी की हवा निकलती जा रही है। कोर्ट में आपके नेताओं की दाल नहीं गल रही है और एक एक कर आपके नेता जेल जा रहे हैं। ED की कार्रवाई से आप में हड़कंप मच गया है। पार्टी के मुखिया Arvind Kejriwal भी ED के रडार पर हैं और आपके सभी बड़े नेता टेंशन में है कि अगला नंबर किसका आने वाला है। Aam Admiparty के नेता कुछ करे न करे, कहानी बनाने में तो माहिर हो गए हैं। कोर्ट बेल देने को तैयार नहीं है, बेगुनाही का सबूत नहीं है, लेकिन बातें ऐसी बनवा लो कि कोई देशभक्त विदेशी आक्रांत के गिरफ्त में हुंकार भर रहा हो। कोर्ट कह रहा है कि आप संदिग्ध लग रहे हैं, लेकिन आपके नेता कह रहे हैं कि जी हमसे अधिक ईमानदार तो कोई है ही नहीं। लेकिन कोर्ट कह रहा है कि जी आपसे साजिश की बू आ रही है, लेकिन आपके नेताओं की बयानबाजी का आलम यह है कि कोर्ट परिसर में भी वो विवादास्पद बयान देने से बाज नहीं आ रहे हैं और उनके ऐसे ही बयान ने खलबली मचा दी है। दरअसल Aam Admiparty के नेता Sanjay Singh के बयान से खलबली मच गई है। कोर्ट परिसर में पेशी के दौरान उन्होंने बड़ा दावा किया है और ये दिल्ली के सीएम Arvind Kejriwal से जुड़ा है। Sanjay Singh ने कहा है कि Arvind Kejriwal को फंसाने की बहुत बड़ी साजिश है, सिर्फ गिरफ्तारी नहीं, Kejriwal के साथ बड़ी घटना को अंजाम देने वाले हैं ये लोग। पार्टी की ओर से ये वीडियो क्लिप शेयर कर सोशल मीडिया पर जानकारी दी गई है। शराब घोटाले से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले में Sanjay Singh जेल में हैं और अदालत कक्ष में लाए जाने के दौरान आप नेता Sanjay Singh ने BJP का नाम लिए बिना आरोप लगाया कि उन्होंने Arvind Kejriwal को गिरफ्तार करने से भी बदतर कुछ करने की योजना बनाई है। उन्होंने अदालत कक्ष के बाहर मीडिया कर्मियों से कहा कि Kejriwal को फंसाने की एक बड़ी साजिश है, सिर्फ गिरफ्तारी ही नहीं, वो Kejriwal के साथ कुछ और भी बुरा करने जा रहे हैं, वो कुछ और बड़ा अंजाम देंगे।
दिल्ली की एक अदालत ने आप नेता Sanjay Singh की न्यायिक हिरासत की अवधि 24 नवंबर तक बढ़ा दी है। विशेष न्यायाधीश एम के नागपाल ने Sanjay Singh को संसद सदस्य के रूप में विकास कार्यों से संबंधित तीन पत्रों पर हस्ताक्षर करने की अनुमति भी दी। ये तीन पत्र दिल्ली नगर निगम के आयुक्त के नाम थे। न्यायाधीश ने संबंधित अधिकारियों को उन्हें पंजाब की एक अदालत के समक्ष पेश करने का भी निर्देश दिया। जब सूचित किया गया कि पंजाब के अमृतसर की एक अदालत से एक मामले में पेशी का वारंट प्राप्त हुआ है। Sanjay Singh अपने आप को ईमानदार बता रहे हैं, लेकिन कोर्ट से उन्हें जमानत नहीं मिल रही है। इसके साथ ही मनीष सिसोदिया को भी जमानत नहीं मिल रही है, लेकिन आपके नेता Modi Sarkar पर निशाना साध रहे हैं।
टीएमसी सांसद Mahua Moitra की मुश्किलें बढ़ती जा रही हैं। देश की संसद की विश्वसनीयता को मजाक बनाने वाली महुआ को अब डर सताने लगा है। महुआ जो कहती थीं कि उन्हें किसी भी चीज से डर नहीं लगता, न PM Modi से न उनकी जांच एजेंसियों से, वही Mahua Moitra घबराई हुई घूम रही हैं कि कैसे हम बचेंगे, कैसे हमारा निष्कासन बचेगा। महुआ के भीतर डर ने ऐसा घर कर लिया है कि वो कुछ भी उलझलूल भाषण और बयान दे रही हैं। महुआ को लगा कि वो तौलेबाजी करके बच जाएंगी, लेकिन हो गया उल्टा। CBI के एक्शन में आते ही Mahua Moitra की नींदें उड़ गईं। CBI क्या एक्शन लेती है ये तो वक्त ही बताएगा, लेकिन महुआ पर एक बड़ी कार्रवाई हो सकती है, इसकी पूरी संभावना है। पैसे लेकर सवाल पूछने के मामले में अपने खिलाफ कार्रवाई देखकर तृणमूल कांग्रेस की लोकसभा सांसद Mahua Moitra तिलमिला गई हैं। Mahua Moitra ने कहा कि वो अगले लोकसभा में बड़े जनादेश के साथ वापसी करेंगी। एथिक्स कमेटी द्वारा छह अनुपात चार वोट से अपनाई गई 500 पन्ने की रिपोर्ट पर अपनी प्रतिक्रिया में Mahua Moitra ने इस सिफारिश को कंगारू कोर्ट द्वारा एक पूर्व निर्धारित मैच बताया। मोइत्रा ने कहा कि भारत के लिए संसदीय लोकतंत्र की मौत है। इससे पहले CBI जांच को लेकर Mahua Moitra ने ट्वीट कर लिखा था कि एजेंसी का स्वागत है, आइए और मेरे जूते गिनिए। आपको बता दें, Mahua Moitra 2019 में पश्चिम बंगाल के कृष्णानगर निर्वाचन क्षेत्र से जीतकर पहली बार सांसद बनी थी। इससे पहले वो करीमपुर से विधायक थीं। एथिक्स कमेटी से Mahua Moitra के खिलाफ आरोपों को बहुत गंभीर बताया और मांग की कि उन्हें लोकसभा से निष्कासित कर दिया जाए, क्योंकि उन्होंने अपना सांसद लॉगिन उद्योगपति दर्शन हीरानंदानी के साथ साझा किया था, जिन्होंने गौतम अडानी के खिलाफ सवाल पोस्ट करने की बात स्वीकार की थी। रिपोर्ट में कहा गया है कि जब Mahua Moitra वहां नहीं थी तो दुबई से सैंतालीस बार लॉगिन का इस्तेमाल किसने किया। एथिक्स पैनल ने BJP सांसद निशिकांत दुबे और वकील जय अनंत देहाद्राई के बयान दर्ज किए हैं, जिन्होंने मूल रूप से अपने पूर्व साथी महुआ के खिलाफ शिकायत की थी। Mahua Moitra से 2 नवंबर को पूछताछ की गई थी, जहां उन्होंने दावा किया था कि उन्हें उत्पीड़न का सामना करना पड़ा क्योंकि उनसे अभद्र और व्यक्तिगत सवाल पूछे गए थे। पैनल के चार विपक्षी सदस्यों के मसौदे रिपोर्ट का विरोध किया और कहा कि इस पर कोई चर्चा नहीं हुई। उन्होंने रिपोर्ट से असहमति जताते हुए कहा कि दर्शन हीरानंदानी को नहीं बुलाया गया। एथिक्स पैनल के अध्यक्ष विनोद सोनकर ने कहा कि वो अपनी रिपोर्ट लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला को सौंपेंगे।
अध्यक्ष रिपोर्ट प्रकाशित करने का आदेश दे सकते हैं। संसद के अगले सत्र के दौरान समिति के अध्यक्ष रिपोर्ट को सदन में पेश करेंगे और फिर उस पर बहस होगी, जिसके बाद सदस्य के निष्कासन के लिए सरकारी प्रस्ताव पर मतदान होगा, तभी Mahua Moitra का निष्कासन प्रभावी होगा।
कांग्रेस की मुसीबत कम होने का नाम ही नहीं ले रही है। पार्टी के नेता ही कांग्रेस का खेल खराब करने में लगे हैं। BJP तो कांग्रेस को एक्सपोज कर ही रही है, साथ ही कांग्रेस के नेता भी पार्टी की पोल खोल रहे हैं, जो कि पांच राज्यों में हो रहे विधानसभा चुनाव से लेकर लोकसभा चुनाव में कांग्रेस की लुटिया डुबो सकती है। कांग्रेस जैसे जैसे चुनाव के नजदीक आती है, वैसे वैसे उसके नेता मंदिर के चक्कर लगाने लगते हैं। कांग्रेस के बड़े नेता जो अपने आप को जनेऊधारी ब्राह्मण बताते हैं, लेकिन जब चुनाव नहीं होते हैं तब वो ब्राह्मण लालू यादव के घर जाकर मटन पार्टी करते हैं। कांग्रेस ने हमेशा से हिंदुत्व को एक राजनीतिक उपकरण की तरह ही प्रयोग किया है। जब जरूरी तब हिंदू, नहीं तो पार्टी के भीतर और बाहर हिंदू और सनातन का अपमान करते रहो। Rahul Gandhi चुनाव के दौरान तो मंदिर जाते हैं, लेकिन हिंदुत्व पर सवाल उठाते हैं। rammandir के खिलाफ कांग्रेस ने कितने प्रपंच रचे कौन ही भूल सकता है, लेकिन अब कांग्रेस की पोल उसी के नेता खोल रहे हैं कि कैसे कांग्रेस के भीतर राम और राम के मानने वालों का विरोध हो रहा है, जिसके बाद BJP ने कांग्रेस की नींद उड़ा दी है। दरअसल कांग्रेस के सीनियर नेता acharyapramodkrishnan ने अपनी पार्टी के नेताओं पर निशाना साधते हुए बड़े दावे किए हैं। acharyapramodkrishnan ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट एक्स पर कहा है कि कांग्रेस के कुछ नेता राम को नहीं मानते और हिंदू से नफरत करते हैं और ये लोग हिंदू नहीं हो सकते। acharyapramodkrishnan का ये बयान सोशल मीडिया पर ट्रेंड कर रहा है, क्योंकि acharyapramodkrishnan कांग्रेस के नेता हैं और प्रियंका गांधी वाड्रा के करीबी माने जाते हैं। acharyapramodkrishnan ने कहा कि कांग्रेस में ऐसे कई नेता हैं जो rammandir ही नहीं बल्कि राम से भी नफरत करते हैं। ये लोग हिंदुत्व से नहीं बल्कि हिंदू से ही उन्हें चिढ़ है। हिंदू धर्म गुरुओं का ये लोग अपमान करना चाहते हैं। इन्हें बिल्कुल अच्छा नहीं लगता कि कोई हिंदू धर्म गुरु पार्टी में रहे। हालांकि उन्होंने ऐसे किसी नेता का नाम नहीं लिया और कहा कि राजनीति में भाषा तो सांकेतिक ही रहती है। उन्होंने कहा कि मैं किसी का नाम नहीं लेना चाहूंगा, लेकिन मैंने महसूस किया कि कांग्रेस में ऐसे कुछ नेता हैं। उन्होंने कहा कि इंडी गठबंधन बनाने का मकसद यही है कि Modi और BJP को हटा दिया जाए। ये दुख की बात है कि ये लोग Modi और BJP से नफरत करते करते देश के ही खिलाफ हो गए हैं। उन्होंने कहा कि ये तो देश का सौभाग्य है कि हम लोग rammandir का उद्घाटन देखने वाले हैं। acharyapramodkrishnan के इस बयान से कांग्रेसियों में खलबली मच गई है। वहीं acharyapramodkrishnan के बयान पर BJP ने पलटवार किया है। BJP ने कहा है कि ये कांग्रेस की चाल है, उनका चेहरा और चरित्र सामने आ गया है। कांग्रेस के लोग राम से नफरत करते हैं। कांग्रेस को समझना होगा कि राम इस देश के आराध्य हैं। जो राम का विरोध करेगा उसका देश भी विरोध करेगा। Bureau report, OMH News.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।